दोस्तों, आज मैं आपको व्हाट्सएप की पांच ज़बरदस्त सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जो आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक व्हाट्सएप यूज़र है तो इन सेटिंग को सीखने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी है ये सेटिंग, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको एक कमेंट कर देना है, आप कौन सी सिटी कौन से गांव से है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो अभी फॉलो कर लीजिए। ये मैंने एक नया पेज क्रिएट किया है। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे Instagram पर डीएम कर सकते हैं। दोस्तों पहली सेटिंग की मदद से आप स्टार मैसेज को डिलीट होने से बचा सकते हैं। दोस्तों कई बार हमारे व्हाट्सएप में कई सारे मैसेजेस, वीडियोस और फोटोज़ आ जाते हैं। अब ऐसे में दोस्तों हम क्या करते हैं, पूरी चैट को क्लियर कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। अब ऐसे में दोस्तों क्या होता है, जो हमारे स्टार मैसेजेस है वो भी दोस्तों डिलीट हो जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप अगर एक सेटिंग करेंगे, इसके बाद अगर आप व्हाट्सएप की किसी भी चैट या किसी भी ग्रुप की जो चैट है उसे डिलीट करोगे, पूरा क्लियर करके अपने व्हाट्सएप की मेमोरी को फ्री करोगे, तो आपके जो स्टार मैसेजेस दोस्तों वो डिलीट नहीं होंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर मोर पर क्लिक करना है और क्लियर चैट। अगर आप किसी ग्रुप या फिर किसी बंदे की चैट को क्लियर करना चाहते हैं और आप चाहते हैं उसके अंदर जितने भी स्टार मैसेज आपने ऐड किए हुए हैं वो डिलीट ना हो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो नीचे वाली सेटिंग है डिलीट स्टारेड मैसेजेस, आपको इसे अनटिक कर देना है। इस तरह से आपको अनटिक कर देना है और उसके बाद आपको चैट को क्लियर करना है। तो दोस्तों क्या होगा, जो आपके स्टार मैसेजेस है वो डिलीट नहीं होंगे, उसके बाद जो फालतू की चैट है दोस्तों वो डिलीट हो जाएगी। अब आप में से कई सारे लोगों को पता नहीं होगा कि स्टार मैसेज होते क्या हैं। दोस्तों क्या होता है, जब भी व्हाट्सएप पर हमें कोई मैसेज आता है या फिर कोई वीडियो या फोटो आता है जो हमारा फेवरेट होता है, हमें उसे देखना होता है, लेकिन हमारे पास इतना समय नहीं होता है। मैसेज भी काफ़ी बड़े बड़े होते हैं जिसे पढ़ने का टाइम नहीं होता है और हम चाहते हैं कि हम इसे बाद में फ्री टाइम में पढ़ें। तो आप इस मैसेज को स्टार कर सकते हैं और आपको इसे ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये स्टार लिस्ट में मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं कोई एक मैसेज ले लेता हूँ, जैसे कि ये मैसेज है। अब मैं चाहता हूँ इसे बाद में पढ़ना, तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और ऊपर यहाँ पर स्टार पर क्लिक कर दूंगा। तो आप देखेंगे मैसेज में यहाँ पर छोटा सा स्टार बन चुका है और ये मैसेज जो है मेरा स्टार लिस्ट में ऐड हो चुका है। अब ये मैसेज देखने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक करना है, स्टारेड मैसेजेस में जाना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये मैसेज यहाँ पर आ चुका है। अब मैं यहाँ पर इसे आसानी से बाद में जब भी मुझे समय मिलेगा मैं आसानी से पढ़ सकता हूँ, किसी के साथ शेयर कर सकता हूँ।
यहाँ पर मुझे चैट में जाकर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर अगर आप किसी मैसेज को अनस्टार करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, अनस्टार हो जाएगा। यहाँ पर आप वीडियोस, फोटोज़ वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी सेटिंग आपकी प्राइवेसी को लेकर है। आपके मन में हमेशा एक डर रहता होगा कि WhatsApp आपकी कौन-कौन से इंफॉर्मेशन को यूज़ करता है, आपका कौन-कौन सा डेटा WhatsApp के पास है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो WhatsApp में आपको एक सेटिंग करना होगी। इसके लिए आपको WhatsApp को ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। यहाँ पर आपको अकाउंट में जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, रिक्वेस्ट अकाउंट इन्फो, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों WhatsApp आपको बोलेगा कि तीन दिन के अंदर आपकी रिपोर्ट तैयार हो जाएगी और आप यहीं पर आपको आना है और आपको उसे डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। और आप आसानी से देख सकते हैं कि WhatsApp आपकी कौन-कौन से इंफॉर्मेशन यूज़ करता है, आपका कौन-कौन सा डेटा WhatsApp के पास है। अगर आपको मेरे ये वॉलपेपर पसंद है तो इसका डाउनलोड लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों तीसरी सेटिंग की मदद से आप किसी भी ग्रुप में किसी भी मैसेज, वीडियो या फोटो का रिप्लाई प्राइवेटली दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप किसी ग्रुप में ज्वाइंट है, अब ग्रुप में कई सारी वीडियोस, फोटोस और मैसेजेस लोग शेयर करते हैं, कई सारी चैटिंग भी होती है। अब ऐसे में मान लीजिए कोई वीडियो आपको पसंद नहीं आया है या फिर कोई मैसेज आपको पसंद नहीं आया है और उसका रिप्लाई अगर आप ग्रुप में ही देंगे, किसी को बुरा भला कहेंगे, तो आप दोनों के बीच में झगड़ा हो सकता है, क्योंकि जो आप रिप्लाई करेंगे वो ग्रुप के सभी मेंबर को भी दिखाई देगा। तो ऐसे में दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, सामने वाले को प्राइवेटली रिप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए ग्रुप में ये मैसेज आया हुआ है जो मुझे पसंद नहीं है और इस बंदे को मैं रिप्लाई करना चाहता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं प्राइवेटली रिप्लाई करना और ग्रुप के मेंबर को दिखाई ना दे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, मैसेज को सेलेक्ट करना है, इसके बाद ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, रिप्लाई प्राइवेटली। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो दोस्तों उस बंदे की चैट ओपन हो जाएगी और वो मैसेज भी आ जाएगा। आप देख सकते हो मैसेज भी यहाँ पर आ चुका है। अब जो भी आपको रिप्लाई करना है वो आप टाइप करके मैसेज कर सकते हैं। तो सामने वाले को ये पता चल जाएगा कि उसने जो ग्रुप में मैसेज किया था उसका रिप्लाई आपने उसे प्राइवेट में किया है। अब आपकी जो भी चैट होगी वो प्राइवेटली होगी, ग्रुप वालों को पता नहीं चलेगी, इससे आपका झगड़ा भी नहीं होगा। दोस्तों चौथी सेटिंग की मदद से आप WhatsApp में किसी भी मैसेज को सर्च कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपको WhatsApp पर बैंक डिटेल्स शेयर करना है या फिर आपका एड्रेस शेयर करना है किसी भी दोस्त के साथ में। अब ऐसे में आपको पूरा एड्रेस टाइप करना होगा, पूरी बैंक डिटेल्स टाइप करनी होगी। लेकिन अगर आपने पहले ही व्हाट्सएप पर किसी को अपनी बैंक डिटेल्स शेयर की है तो वो आपको आसानी से मिल जाएगी। आपको एक एक चैट ओपन कर कर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ सर्च बटन पर क्लिक करना है और जो भी मैसेज आपको ढूंढना है वो टाइप कर देना है। जैसे कि मुझे यहाँ पर अपना एड्रेस भेजना है किसी को, तो यहाँ पर सिर्फ मैं एड्रेस टाइप करूँगा तो जितनी भी ग्रुप और चैट के अंदर एड्रेस लिखा हुआ होगा मैसेज के अंदर, वो सभी यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं आ चुके हैं। इसे मैंने ओपन किया, यहाँ पर एड्रेस आ चुका है। अब यहीं से मैं इसे शेयर कर सकता हूँ, कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ, यानी कि मुझे एक एक चैट ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो भी चाहें यहाँ पर मैसेज सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ पॉइंट। जैसे मैंने पॉइंट लिखा तो जो भी ग्रुप है या फिर पर्सनल चैट है, जहाँ पर भी पॉइंट लिखा होगा सभी मैसेज आ जाएंगे, जिससे मैं आसानी से ढूंढ सकता हूँ। मुझे एक एक चैट ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये काफ़ी यूज़फुल है दोस्तों। व्हाट्सअप का जो सर्च बटन है, यहाँ पर आप पहले फ़ोटोज़ वीडियोज़ वगैरह सर्च कर पाते थे, अभी भी आप सर्च कर सकते हैं फ़ोटो वीडियोज़, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर आप कोई भी वर्ड भी सर्च कर सकते हैं। दोस्तों आखिरी सेटिंग की मदद से आप व्हाट्सएप की होम स्क्रीन को पूरी तरह से क्लियर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने व्हाट्सएप को ओपन किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे ग्रुप और चैट वगैरह है, तो मैं इन्हें पूरा के पूरा हाइड कर सकता हूँ और व्हाट्सएप की होम स्क्रीन पर कोई भी चैट दिखाई नहीं देगी। आपके सभी मैसेजेस, फोटोज़, वीडियोज़ रहेंगे, वो डिलीट नहीं होंगे, लेकिन व्हाट्सएप की होम स्क्रीन पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी, यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देगा। और कोई बंदा आपके व्हाट्सएप को देखेगा तो वो भी आपसे पूछेगा, भाई तेरी चैट वगैरह कहाँ है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये सेटिंग करने के लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पर आपको चैट में जाना है और यहाँ पर आपको चैट हिस्ट्री में जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, आर्काइव ऑल चैट, आपको इस पर क्लिक करके ओके कर देना है और आप बैक आकर देखेंगे तो व्हाट्सएप की होम स्क्रीन पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी चैट दिखाई नहीं दे रही है, सभी चैट हाइड हो चुकी है। कोई भी बंदा व्हाट्सएप को ओपन करेगा उसे कोई भी चैट दिखाई नहीं देगी। अगर आपको इसे वापस लाना है या किसी के साथ चैट वगैरह करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आर्काइव लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी सभी चैट यहाँ पर दिखाई देगी। आप किसी की भी साथ चैटिंग वगैरह कर सकते हैं और आपको इसे दोबारा अगर होम स्क्रीन पर लाना है तो आप यहीं से ला भी सकते हैं। आपको सभी को सेलेक्ट कर लेना है, आप चाहे तो ऑल सेलेक्ट करके एरो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी सभी चैट वापस आ जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, thank you.